Good morning friends, welcome back to K S Educational. Twenty second of November important current affairs मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूं और मैं सुप्रवीण आप लोगों को यहां पर वो कलेक्शन देता हूं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैं कलेक्शन आप लोगों के लिए जो यहाँ पर बनाता हूँ वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही बनाता हूँ, क्योंकि आपको पता होगा एग्जाम में वो इंपॉर्टेंट कलेक्शंस पूछा जाता है कोरिलेट करके, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चंस कभी भी पुट आउट नहीं किया जाता एग्जाम में। किसी भी एग्जाम के लिए आप देख लें, चाहे वो रेलवे के लिए, banking, state police, U P S C, S S C, teachers या फिर अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, अगर आप ये फॉलो कर रहे हैं then I बेट के पचानवे परसेंट का आपका current affairs यहाँ से कवर हो जाएगा। के एस एजुकेशनल आपको फेसबुक पेज पर फॉलो कर लीजिएगा, लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। पहला सवाल जो मैंने रखा है कि किस संस्था ने handbook of statistics on Indian state दो हज़ार इक्कीस बाईस का जारी किया है और यह संस्था कौन सा है? यह संस्था है आरबीआई। क्या आप मुझे यह बता सकते हैं कि आरबीआई के अभी प्रेजेंट गवर्नर कौन हैं और इससे पहले कौन गवर्नर थे? ये दो क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। कोमेंग हाइड्रो पावर स्टेशन जिसका हाल में ही उद्घाटन किया गया, किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में यह स्थित है? यह है अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। किस देश ने हाउशोंग सत्रह या मॉन्स्टर मिसाइल, जिसको मॉन्स्टर मिसाइल आप बोल रहे हो, यह लॉन्च किया है? यह किस देश ने लॉन्च किया my dear friends? यह है उत्तर कोरिया ने लॉन्च किया है। आर्टेमिसिनिन जो हाल में ही खबरों में रहा, यह किस रोग के विरुद्ध औषधि का एक प्रमुख घटक है? और यह है मलेरिया के लिए एक प्रमुख घटक है। तो याद रखिएगा, ये वर्ड एग्जाम में दिखेगा, मलेरिया आपको टिक करना है। पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में डोनी पोलो हवाई अड्डे का उद्घाटन किया? मैं ये सवाल आपको इसीलिए बता रहा हूं क्योंकि ये सवाल आने वाले कुछ दिनों तक एग्जाम में आता रहेगा। डोनी पोलो हवाई अड्डा जो है वह अरुणाचल प्रदेश में उद्घाटन किया गया और यह राज्य का पहला ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा है। क्या है वर्ड याद रखिएगा, ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा है राज्य का पहला। किस राज्य सरकार ने तीन ट्रांसजेंडरों को सरकारी स्कूलों में शिक्षक के रूप में चुना है? और यह राज्य कर्नाटक है और तीन शिक्षकों का नाम है सुरेश बाबू, रवि कुमार बाई और अश्वत्थामा सरकारी स्कूलों में शिक्षक बनने वाला पहला ट्रांसजेंडर बन गया है। तो सरकारी स्कूलों में शिक्षक बनने वाला पहला जो ट्रांसजेंडर है वो इन तीनों का नाम है, याद रखिएगा। यह पहला स्टेट कौन सा है? कर्नाटक है, यह भी याद रखना है। किस निकाय ने फिरोजपुर जिले के समा सीमावर्ती क्षेत्रों में बच्चों के लिए शिक्षा सुविधाओं तक उचित पहुंच की कमी पर पंजाब सरकार को नोटिस जारी किया है? और किस निकाय ने किया है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने। जैसे अभी तक कुछ इंपॉर्टेंट डेज हम लोगों ने देखा है, विश्व शाकाहारी दिवस एक नवंबर, विश्व सुनामी जागरूकता दिवस पाँच नवंबर, कैंसर जागरूकता दिवस सात नवंबर, संरक्षण दिवस सात नवंबर, रेडियोग्राफी दिवस आठ नवंबर, विज्ञान दिवस दस नवंबर, निमोनिया दिवस बारह नवंबर, सेवा प्रशासन दिवस बारह नवंबर, मधुमेह दिवस चौदह, शौचालय दिवस उन्नीस, पुरुष दिवस उन्नीस, बाल दिवस बीस, टेलीविजन दिवस इक्कीस। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये डेज एग्जाम में आपका आता है, तो अगर इसको गो थ्रू करते रहिएगा तो हो जाएगा ये। तेलंगाना सरकार द्वारा अठारह जनवरी दो हज़ार तेईस से राज्यों में कौन सी योजनाएं फिर से शुरू कर दी गई है? और यह तेलंगाना सरकार के द्वारा है काटी वेलगु, ये योजना है जो कि तेलंगाना सरकार ने फिर से शुरू किया है। महाराष्ट्र सरकार ने किसकी पेंशन को दोगुना करने का फैसला किया? और यह स्वतंत्रता सेनानियों का पेंशन दोगुना करने का फैसला किया। जो पेंशन इन लोगों को पहले दस हजार रुपये का मिल रहा था, अब उसको बढ़ाकर बीस हजार रुपये प्रति माह कर दिया गया है। तो यह सरकार महाराष्ट्र का सरकार है और यह किसके लिए है? स्वतंत्रता सेनानियों के लिए। कौन सी राज्य सरकार एक नई नीति लेकर आई है जो निजी भूमि मालिकों को प्राकृतिक संसाधनों का दोहन करने के लिए लाइसेंस प्राप्त करने की अनुमति देती है? और यह राज्य है पश्चिम बंगाल। किस बैंक ने सौर परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए जर्मन विकास बैंक के एफ डब्ल्यू के साथ एक सौ पचास मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? और यह बैंक है sbi. तो अब तक मैंने जो बताया, शेयर करना ना भूलें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर लें के एस एजुकेशनल हब को, ताकि आने वाले वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल पाए। बजा लीजिएगा नोटिफिकेशन बेल, लाइक कर दीजिएगा, बेनिफिट मिल रहा है तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि शेयरिंग is caring. Share कर रहे हैं मतलब केयर कर रहे हैं आप किसी और का।